साथियों, आज जैसे च्छत्रपती सिवाजी महाराग की जेनती का हमें गर्व हैं, वैसे ही मुझे आज धर्मपाल जी की आद आती हैं, महान गांधीवादी धर्मपाल जी, आज महान गांधीवादी धर्मपाल जी की भी जन्मजेनती हैं. उनकी एक रचना है, the beautiful tree, indigenous, Indian education in the 18th century. आज आपसे बात करते हुए मैं इस पवित्र धाम में जब आपसे बात कर रहा हूं, तो मेरा मन करता है उसका जीक्र मैं जुरूर करूं, और बंगाल की धर्ती, उर्जयावान धर्ती के बीच जब बात कर रहा हूं, तब तो मेरे स्वाभावी मन करता है, कि मैं जुरूर ध धर्मपाल जी ने इस पुस्तक में धर्मपाल जी ने थौमस मुंद्रों द्वारा किये गए एक राष्ट्रिय शिक्षा सर्वे का ब्योरा दिया है 1820 में हुए इस सिक्षा सर्वे में कई ऐसी बाते हैं जो हम सब को हैरान भी करती हैं और गवरों से भर देती हैं उस सर्वे में भारत की साक्षर्ता दर बहुत उंची आंकी गई थी सर्वे में ये भी लिखा था गया था कि कैसे हर गाउं में एक से जादा गुरुकुल थे और जो गाउं के मंदिर होते थे वो सिर्फ पुजापाड की जगा नहीं बेश शिक्षा को बढ़ावा देने वाले शिक्षा को प्रोचान देने वाले एक अत्यंद्र पवित्र कारिय से भी गाउं के मंदिर जुड़े हुई रेते थे वे भी गुरुकुल की परंपराओं को आगे बढ़ाने में बल देने में प्रयास करते थे हर खेत्र हर राज में ये बड़ी महतोपन बात है हर खेत्र हर राज में तब महाविद्यालेयों का बहुत गर्व से देखा जाता था कि कितना अबढ़ाओं का नेटवर्क था उच्च शिक्षकान के संस्तान भी बहुत बड़ी मात्रा में थे भारत पर ब्रिटीज एजुकेशन सिस्टिम थोपे जाने से पहले थोमस मूंद्रों ने भारतिय सिक्षा पद्धती और भारतिय सिक्षा विवस्ता की ताकत को अनुभो किया था देखा था उन्होंने देखा था कि हमारी सिक्षा विवस्ता कितनी वाइबरेंट है ये 200 साल पहले की बात है इसी पुस्तक में विल्यम एडम का भी जिक्र है जिन्नों ने ये पाया था कि 1830 में बंगाल और बिहार में एक लाग से जान्दा विलेज खुल थे ग्रामिन विद्यागे थे साथियों ये बाते में आपको विस्तार से इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हमें ये जानना आवशक है कि हमारी सिक्षा विवस्ता क्या थी कितनी गवरोपुन थी कैसे हर इंसान तक पहुंची हुई थी और बाद में अंग्रेजों के कालखन में और उसके बाद के कालखन में हम कहां से कहां पहुंच गए क्या से क्या हो गया गुरुदेव ने विश्व भारती में जो व्यवस्ताइं विक्सित की जो पद्धतियां विक्सित की वो भारत के शिक्षा व्यवस्ता को परतंत्रता की बेडियों से मुक्त करने भारत को आधुन मनाने का एक माध्यम थी अब आज भारत में जो नई राष्ट्य शिक्षानिती बनी है वो भी पुरानी बेडियों को तोड़ने के साथ ही विद्यार्थियों को अपना सामर्थ दिखाने की पूरी आजादी देती ये सिक्षानिती आपको अलग अलग विश्वों को पढ़ने की आजादी देती है ये सिक्षानिती आपको अपनी भाषा में पढ़ने का विकल्प देती है ये सिक्षानिती एंट्रप्रिनर्शिप, सेल्फ एंप्लोमेंट को भी बढ़ावा देती है ये सिक्षानिती रीस को इनोवेशन को बल देती हैं बढ़ावा देती हैं आत्म निर्भर भारत के निर्माण में ये सिख्षानिती भी एक एहम पड़ाव है देश में एक मजबूत रिशर्च और इनोवेशन इको सिस्टिम बनाने के लिए भी सरकार लगातार काम कर रही है हाली में सरकार ने देश और दुनिया के लाखो जर्रॉनल्स की फ्री एकसेस अपने स्कॉलर्स को देने का फैसला किया है इस साल बजेट में भी रिशर्च के लिए नेशनल रिशर्च फाउंडेशन के माध्यम से आने वाले पांच साल में पच्चास हजार करोड रुपिय खर्च करने का प्रस्ताव रखा है साथियों भारत की आत्म निर्वरता देश की बेटियों के आत्म विश्वात के बिना संभव नहीं है नई राष्ट्रिय शिक्षानिती में पहली बार जेंडर इंक्लूजन फंड की भी विवस्ता की गई है इस पालिसी में छट्थी क्लास से ही कार प्रेंट्री से लेकर कोडिंग तक ऐसे अनेख स्किल्स स्टेट्स पढ़ाने की योजना इसमें हैं जिन स्किल्स से लड़कियों को दुर रखा जाता था शिक्षा निती बनाते समय बेटियों में ड्रॉप आउट रेट जादा होने के कारणों को गंबीरता से स्टड़ी किया गया है इसलिए पढ़ाई में नरंतरता हो डिगरी कोर्स में एंट्री और एक्जिट का अप्शन हो और हर साल का क्रेडिट मिले इसकी एक नए प्रकार की व्यवस्ता की गई है